नाउ स्टूडेंट्स चलिए लेते हैं part one. Okay, so part one क्या आपका 402 है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब लॉन्ग डिवीजन मेथड से इसका square root निकालेंगे। देखो बच्चों, अब इसमें आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, ठीक है, इस क्वेश्चन में जो पार्ट वन है। देखो मैं आपको बताता हूँ, आपको कुछ नहीं करना, आपको 402 लिखना है, ठीक है स्टूडेंट्स। राइट से लेफ्ट की तरफ, राइट से लेफ्ट की तरफ टू डिजिट के पेयर बनाने, टू डिजिट, और ये फोर अकेला बच गया, ठीक। फिर लाइन ड्रॉ करेंगे, ऐसे करके लाइन ड्रॉ करेंगे, यहाँ लाइन ड्रॉ करेंगे। अब देखो बच्चों, खुद का टेबल खुद के साथ ऐसा पढ़ना है, किसी नंबर का या तो फोर आ जाए तो फोर से छोटा, तो वन वन ज़ा तो वन होता है, ये भी चल सकता है, लेकिन इससे बड़ी पॉसिबिलिटी हमको चेक करनी है। टू टू ज़ा क्या हो जाएगा, फोर, तो टू टू ज़ा is the best option. Three three ज़ा नाइन हो जाएगा, तो नाइन तो आपका ये फोर से बड़ा हो जाएगा। सो यहाँ पे हम करेंगे टू टू ज़ा कितना हो जाएगा बच्चों, फोर हो जाएगा, ठीक। अब देखो फोर में से फोर माइनस करोगे तो यहाँ जीरो बचेगा, यानी कि कुछ नहीं बचेगा, ठीक। अब कुछ नहीं बचेगा तो कुछ लिखने की जरूरत भी नहीं है आपको, ठीक है, क्रॉस लगा सकते हो आप। ये देखिए अब बच्चों यहाँ यूनिट प्लेस पे टू है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ टू ऐड कर देंगे। टू प्लस टू कितना होता है आपका, फोर होता है, ठीक है स्टूडेंट्स। टू प्लस टू कितना होता है आपका, फोर होता है, ठीक है। नाउ अब देखिए बच्चों यहाँ पर क्या करोगे हम, क्या करोगे यहाँ पर, यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये जीरो टू जो है नेक्स्ट पेयर को कॉपी कर देंगे, ठीक। तो नेक्स्ट पेयर हमने कॉपी कर दिया, नेक्स्ट पेयर क्या हमारे पास जीरो टू, जीरो टू का मतलब, जीरो टू का मतलब अभी आप जीरो टू ही समझो, जीरो टू का मतलब ऐसे तो टू होता है, मैं आपको बता दूं, समझो। देखो जीरो टू लिखो या टू लिखो, बात क्या है, सेम है। वैसे आप इसको जीरो टू ही अभी रहने दो। अब खास बात ध्यान से सुनो बच्चों, जैसे हम करते थे वैसे ही करेंगे, मतलब समझो क्या, यहां पे देखिए स्टूडेंट्स, देखिए अब हमें क्या करना है, हमें यहां पर कोई नंबर ऐसा फिल करना है, यहां पर हमको कोई नंबर ऐसा फिल करना है कि जिस नंबर को हम यहां पर फिल करें, ठीक है स्टूडेंट्स, और इस डिजिट को उठा के हम इस पूरे से मल्टीप्लाई करें तो या तो क्या आ जाए जीरो टू, जीरो टू का मतलब टू, जीरो टू का मतलब टू, या तो टू आ जाए या तो टू से छोटा आ जाए। आई रिपीट, देखो यहां पर कुछ बच्चे कंफ्यूज होंगे, कुछ बच्चे क्या कर रहे होंगे मैं आपको बता दूं आपकी गलती, कुछ बच्चों की मिस्टेक देखिए, कुछ बच्चों की मिस्टेक ये हो रही होगी, यहीं पे क्वेश्चन छोड़ दे रहे होंगे, सोच रहे होंगे कि टू रिमाइंडर आ गया अब हम स्टॉप कर देंगे। नहीं भाई एक बात बताओ, अगर टू रिमाइंडर आ गया, ठीक है, तो आप बोलोगे सर 402 में से टू माइनस कर दो, चलो मैं आपकी ये बात भी मान गया, ठीक, मैं आपकी ये बात भी मान गया। आपने क्या किया, 402 में से टू माइनस कर दिया, आंसर आ रहा है 400। फिर आप बोलोगे सर वो लीस्ट नंबर क्या है, टू है जिसको सब्ट्रैक्ट करना है, भाई जो रिमाइंडर बच जाता है उसी को सब्ट्रैक्ट करना होता है, तो वो लीस्ट नंबर कौन हो जाएगा आपका जिसको सब्ट्रैक्ट करना है, लीस्ट नंबर टू। आंसर भी आपका मैच कर जाएगा NCERT से। और ये perfect square नंबर जो आ रहा है यहाँ पर, ठीक है ना, ये ये एक perfect square नंबर बन जाएगा भाई। 402 में से टू सब्ट्रैक्ट करोगे तो 400 क्या है, परफेक्ट perfect square नंबर है। ये बात भी आपकी सही है, मैं मना नहीं कर रहा हूं। फिर आप बोलोगे सर 400 का square root, अब सुनो ध्यान से, अब मजेदार बात है, इसका square root होता कितना है 20, लेकिन आपके पास तो टू आ रहा है यहां पर। मैंने क्या बताया था, यहां क्वेश्चन में जो नंबर हो जाएगा वही perfect square नंबर का square root होता है, तो यहां तो टू होता है, यहां तो टू बच रहा है, अगर आप क्वेश्चन यही छोड़ दोगे तो, ठीक है ना। ऐसा नहीं करना है आपको बच्चों, यहाँ टू थोड़ी ना, यहाँ ट्वेंटी होना चाहिए, ठीक है स्टूडेंट्स। तो कहने का ये मतलब है आपको खुद अपना दिमाग लगाना है और आपको आगे बढ़ना है। कैसे आगे बढ़ना है, इतना तो दिमाग आपको लगाना पड़ेगा कि भाई टू माइनस करने पर यहाँ पर क्या आएगा, 400 आएगा। और सीधी सी बात है भाई, देखो 402 का square root जो है 402 का जो square root है, वो कभी भी टू हो ही नहीं सकता है, ठीक? वो कभी भी टू हो नहीं सकता भाई, वो तो ट्वेंटी के आसपास आएगा, ऐसे सोचो ना, वो तो ट्वेंटी के, मैंने आपको एस्टिमेटिंग करना सिखाया था, अगर आपने पहले के वीडियोस नहीं देखे तो एस्टिमेशन ऑफ square root में आपको यही तो सिखाया गया था ना, इसीलिए वो टॉपिक पढ़ाया गया था ताकि आपको थोड़ा अनुमान लग जाए, दिमाग से आप सोच लो कि 402 का square root 20 के आसपास आता है, है ना? ओके, तो 402 का square root 20 के आसपास आता है, ऐसा आपको सोचना है। तो आप इस, ऐसा नहीं छोड़ सकते हो क्वेश्चन। तो अब सर क्या करें, तो सर ये करेंगे, अब काम वही करेंगे जो हम करते थे हमेशा। क्या, देखो जब आप यहाँ तक पहुँच जाओगे, ठीक है स्टूडेंट्स, जब आप यहाँ तक पहुँच जाओगे तो आपको सोचना है क्या, आपको सोचना है यहाँ पर कोई कोई नंबर ऐसा आ जाए कि जो नंबर यहाँ पर भी आ जाए और इस पूरे को उठा के इससे मल्टीप्लाई करें तो या तो जीरो टू आ जाए, जीरो टू का मतलब या तो टू आ जाए या तो टू से छोटा आ जाए। अब देखो यहाँ पे परेशानी है, क्या परेशानी मैं आपको दिखाता हूं। मान लो आपने यहाँ वन फिल किया, ठीक, और यहाँ भी आपने वन फिल किया, ठीक है स्टूडेंट्स, तो ध्यान देंगे बच्चे, तो 41 यहाँ बनेगा 41 और इस 41 को वन से मल्टीप्लाई करोगे, है ना। ये पूरा नंबर नहीं लेते, ओनली यूनिट प्लेस का डिजिट, ये वाला डिजिट लेते हैं, इस डिजिट को लेके इस पूरे से मल्टीप्लाई करके चेक करते हैं कितना आ रहा है, one into forty one, forty one आ जाएगा, जो कि जीरो टू से तो बड़ा है, यानी कि टू से बड़ा। आप सब्ट्रैक्ट कैसे करोगे, माइनस में तो आंसर लाते नहीं है, सब्ट्रैक्ट तो कर नहीं पाओगे। कहने का मतलब है कि टेबल रिवर्स ऑर्डर में चलेगी। ये क्या कह रहे हो सर, समझो बच्चों, टेबल रिवर्स ऑर्डर में चलेगी, मतलब समझो 41, अब आपको क्या सोचना पड़ेगा, आपको सोचना पड़ेगा वन से छोटा नंबर लाए यहाँ, यानी कि जीरो लेके आए, यस सर, तो यहाँ आपको जीरो लिखना पड़ेगा, ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ आपको क्या लिखना पड़ेगा, जीरो लिखना पड़ेगा, ठीक। तो यहाँ पे आप जीरो फिल करोगे और यहाँ पे भी आप जीरो फिल करोगे, देखो बन गया ऊपर ट्वेंटी, और सुनो इस जीरो को उठा के फोर्टी से मल्टीप्लाई करोगे, ये देखो फोर्टी इंटू जीरो क्या होता है भाई, जीरो को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो ही आ जाएगा, लो जीरो आ गया भाई, जीरो इंटू फोर्टी कितना आ गया, जीरो। तो इस तरीके से जीरो आ रहा है आपका, और जीरो को यहाँ आप कॉपी करोगे कहाँ, टू के नीचे, जीरो का मतलब जीरो जीरो भी लिख सकते हो आप, अरे जीरो को जीरो जीरो लिखो, जीरो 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 लिखो, एक जीरो लिखो, दो जीरो लिखो, क्या ही फर्क है। तो ये जीरो इंटू फोर्टी जितना आ जाएगा, कितना आ गया, जीरो आ गया, तो जीरो का जीरो जीरो लिख के यहाँ पे लिख दिया। अब सब्ट्रैक्ट करो, अब सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, टू माइनस जीरो, माइनस करो ना, टू माइनस जीरो टू होता है और जीरो माइनस जीरो जीरो होता है, ठीक, यानी कि zero two. So zero two का मतलब क्या बच गया, टू बच गया, जीरो टू का मतलब टू होता है, ठीक है। अब क्वेश्चन को छोड़ देंगे, ठीक, अब रिमाइंडर कितना आ गया, टू, अब इसको हम रिमाइंडर मान लेंगे, ठीक है, अब इसको हम रिमाइंडर मान लेंगे। और एक बात और याद दिलाना चाहता हूं, अगर आपको याद हो, सुनिए ध्यान से, हमने यहां टू पर क्यों नहीं छोड़ा, आपको पढ़ाया गया था कि कोई नंबर अगर आपका दिया हुआ है, ठीक, तो उस नंबर का जो square root होगा उसमें कितने डिजिट्स होंगे, तो जवाब है नंबर ऑफ बार्स। सुन लीजिए, ये कॉन्सेप्ट यहां पर लगेगा इस क्वेश्चन में, ठीक है, याद करिए हमने आपको पढ़ाया था क्या, नंबर नंबर ऑफ बार्स, चाहे नंबर perfect square हो और चाहे ना हो, number of bars is equals to क्या होता था, number of digits in the square root. Okay students, ये कॉन्सेप्ट हमने आपको पढ़ाया था। Number of bars in the given number, मतलब जो भी नंबर आपको दिया हुआ है, तो नंबर आपको क्या दिया था, 402 दिया हुआ था, ठीक है ना। तो इसमें नंबर ऑफ बार्स कितने आ रहे हैं चेक कर लो। ये देखिए वन बार और टू बार, भाई अगर टू बार आ रहे हैं तो इसके square root में, मतलब इसका जो, वैसे तो 402 perfect square number नहीं है, है ना, लेकिन इसका जो भी स्क्वायर होगा, इसका जो भी एस्टिमेट square root होगा उसके आसपास, मतलब उस इसका जो भी एस्टिमेट square root होगा, ठीक, उसमें कितने डिजिट आ रहे होंगे, टू। एस्टिमेट की बात कर रहा हूँ, exactly perfect perfect square number तो है नहीं, तो डेसिमल्स में आएगा, जैसा मैंने आपको एग्जांपल में सिखाया था, ज्यादा टेंशन नहीं है, सुन लो ध्यान से। तो इसमें बस दो बार है, टू बार है, तो इसके स्क्वायर, इसके जो अप्रॉक्स square root होगा उसमें टू डिजिट्स होंगे। तो चेक कर लो वन टू, ठीक, यानी कि टू भी है और जीरो भी, वन टू, टू डिजिट का नंबर यहाँ आना चाहिए था, टू पे आप नहीं छोड़ सकते हो। तो ये बड़ा खास एक क्वेश्चन था, मैंने आपको बताया, ठीक है। तो ऐसे इसमें आपकी दो नॉलेज काम आ रही। Number one, number of bars is equals to क्या होता था, number of digits in the square root. एक तो ये कॉन्सेप्ट यूज आ रहा है। दूसरा, आपको एस्टिमेशन आना चाहिए दिमाग में, ठीक है, कि 402 का जो square root है वो किसके आसपास होगा, ठीक है, 20 के आसपास होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके, अभी करके भी दिखा रहा हूँ, टेंशन नहीं कोई। सुनो, अब खास बात क्या है, खास बात यह है कि हमारे पास अब रिमाइंडर बच गया, अब हम सवाल को आराम से हैंडल कर सकते हैं। कहने का मतलब है ये जो रिमाइंडर है टू, अगर ये इसमें ना होता, किसमें, 402 में, सोचो अगर ये रिमाइंडर जो है 402 में ना होता, ठीक है, कुछ लोगों के बाउंस कर रहा होगा क्योंकि आपने पहले के वीडियोस नहीं देखे, इंट्रोडक्शन वाले देख के आइए तो समझ में आएगा मैं कह क्या रहा हूँ, ठीक है ना। अच्छा, तो ये जो टू है बच्चों, ओके, इस टू को आप 402 में से माइनस कर दो, सही है। चलो तो बच्चों यहाँ पे देखिए, अब तो पूरा, अब तो पूरा वही हो गया, मैंने पहले ही कर रखा है आपको। 402 में से ये जो रिमाइंडर आ रहा है इसको माइनस कर दोगे, आंसर कितना आएगा 400। तो जो नंबर आएगा वो क्या होगा, perfect square नंबर होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये अगर perfect square नंबर है तो इसका square root कितना होगा, ये लीजिए। तो 400 का square root मैंने आपको बताया था, यहाँ जो क्वेश्चन में नंबर दिखाई पड़ेगा वही होगा। अब यहाँ से मैं ये लाइन हटा देता हूँ, ठीक है ना। सो इसका square root होगा आपका कितना, 20। ओके स्टूडेंट्स, तो ये पार्ट वन का आंसर है। तो अगर मैं शॉर्ट में यहाँ पर लिखना चाहूँ पार्ट वन का आंसर, तो किस तरीके से लिखूंगा, मैं लिखूंगा कि जो नंबर सब्ट्रैक्ट करना है वो नंबर है आपका लीस्ट नंबर। देखो लीस्ट नंबर को मैं शॉर्ट में एल एन लिख दे रहा हूं, आप समझ जाना, ठीक है। हर एक क्वेश्चन में मैं क्या करूंगा बच्चों, यहीं पे मैं लिख दे रहा हूं एल एन का मतलब, ये एल डॉट एन का मतलब आप समझ जाना क्या है, लीस्ट नंबर है, क्या है, लीस्ट नंबर है, ओके। और पी एन का मतलब समझ जाना perfect square नंबर है, क्या है, परफेक्ट, अब जगह है नहीं यहाँ पे, आप समझ जाना, पी एन का मतलब perfect square नंबर, ठीक। सो लीस्ट नंबर जो आपको सब्ट्रैक्ट करना था वो लीस्ट नंबर कौन सा है यहाँ पर, टू है। और सुन लो ध्यान से, जो perfect square नंबर बनेगा वो क्या होगा बच्चों आपका, वो होगा 400। और 400 का अगर आप square root ले लोगे, ठीक है, सो square root भी उसने लेने के लिए बोला था, तो उसका square root आ जाएगा आपके पास 20, ठीक। अब ध्यान सुनिए, ध्यान से सुनिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर आ जाइए। मैं क्या कह रहा हूँ इतनी देर से, मैं कह रहा हूँ भाई 402 है तो इसका अप्रॉक्स square root कितना आएगा, यही तो मैं कह रहा हूँ, इतना इतने आपके दिमाग में आना चाहिए। ये टॉपिक हमने कहाँ पढ़ा था, आप NCERT की बुक बच्चों ओपन कर लीजिए, ठीक है। सेक्शन 6.7 डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जाके देखिए। एस्टिमेटिंग square root टॉपिक मैंने आपको पढ़ा के रखा हुआ है, ठीक है। आपके एक्सरसाइज में कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है, बट इसीलिए वो पढ़ाया गया था। क्यों पढ़ाया गया था? यहाँ पे देखो 402 का एस्टिमेशन में square root अगर आप निकालोगे, ये बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक है स्टूडेंट्स, ठीक है। यहाँ पर अगर आप इसका square root निकालोगे एस्टिमेशन में, यानी कि अप्रॉक्स में, ठीक है, मतलब आप पता करने जा रहे हो कि 402 का square root कहाँ पर आएगा, किसके आसपास आएगा। सो, हम क्या करेंगे, 402 से लेस perfect square नंबर ढूंढेंगे। कौन होता है? 400, भाई 20 का स्क्वायर 400 होता है, ठीक है। और 402 से ग्रेटर चेक कर लो, यहाँ पे देखो 20 का स्क्वायर क्या होता था आपका 400, ठीक, और 20 के बाद 21 आता है, 21 का स्क्वायर क्या होता है आपका 441। अब याद आ गया होगा आपको टॉपिक, जो बच्चे पढ़ के आए हैं 441। अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, फिर हम क्या करेंगे, ये जो इनइक्वालिटी होती है, क्योंकि यहाँ लेस देन का साइन लगा है, ठीक है, 400 is less than 402, 402 is less than 441, तो इसको हम इनइक्वालिटी बोलते हैं, मैंने आपको बताया था, ठीक है ना। अब देखिए, अब हम क्या करते थे, इसमें square root लेते थे इस तरीके से तीनों में, ठीक। 400 का square root आपका 20 होता था, याद हो गया होगा आपको, याद आया होगा। 402 ऐसे ही रहेगा, और 441 का square root आपका कितना होता है, 21 होता है। ये लीजिए 441 का square root 21। अब स्टूडेंट्स याद करिए, यहाँ से यहाँ में कितने का गैप है और यहाँ से यहाँ में कितने का गैप है, चेक कर लो बच्चों। 402 और 400 में 2 का गैप है, चेक कर लो, माइनस कर लो ना भाई, 402 माइनस 400 तो 2 यूनिट का गैप है। और यहाँ पे देखो 441 माइनस 402 कितने का गैप है, 441 माइनस 402, 11 माइनस 2 is 9, okay, और यहाँ बचेगा 3, 39 का गैप है, तो यहाँ पे 39 का गैप है। फिर जहाँ पे लेस गैप होता था हम उधर जाते थे, याद है। तो ये देखिए यहाँ पे लेस गैप आ रहा है, यानी कि 402 और 400 में ओनली 2 यूनिट का गैप है। कहने का ये मतलब है कि 402 का जो square root होगा, 402 का जो square root होगा वो नियरेस्ट किसके है, 400 के square root के। ओके स्टूडेंट्स, तो यानी कि 402 का जो square root है वो कितना है, 20 के आसपास है। तो ये इसकी अप्रॉक्सीमेटली वैल्यू है, ये हमने आपको अब समझे। तो यही मेरे दिमाग में चल रहा था, इसलिए स्टूडेंट्स मैंने यहाँ जीरो वाला गेम खेला, मुझे समझ में आ गया था यहाँ 20 आना चाहिए, ठीक है स्टूडेंट्स। ऐसे करके हम करते हैं, 2 पे आपको नहीं छोड़ना है, नहीं तो गलत हो जाएगा। ओके, तो ये हमने पार्ट 1 को कर लिया है, अब हम करेंगे पार्ट 2। ओके स्टूडेंट्स, पार्ट 2 क्या है आपका, 1989 है, ठीक है। चलिए तो वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए। अगर आपने एस्टिमेटिंग वाला टॉपिक नहीं देखा है तो प्लीज उसको देखिए, वो बात आपको पता होनी चाहिए, है ना। चलो now students part 2 में आ जाइए। What is part 2? So part 2 में देखिए 1989 आपको दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए, अब करना कुछ नहीं है इसमें, जैसे हम करते थे वैसे ही कर लेंगे। ओके, कुछ नहीं करना है स्टूडेंट्स। यहाँ पे लाइन ड्रॉ करोगे, यहाँ लाइन ड्रॉ करोगे, यहाँ लाइन ड्रॉ करोगे। उसके बाद ये डेसिमल वाला नंबर तो है नहीं, तो राइट से लेफ्ट की तरफ, राइट से लेफ्ट की तरफ, ठीक है। तो राइट से पेन चलाएंगे लेफ्ट की तरफ, टू डिजिट का पेयर, फिर टू डिजिट का पेयर। अब ध्यान दो बच्चों, खुद का टेबल खुद के साथ पढ़ना है, यानी कि थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है जो कि नाइनटीन से छोटा है, फोर फोर जा सिक्सटीन होता है, ये अलाउड है, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव तो नाइनटीन से बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे चलेगा क्या, फोर फोर का कितना होता है आपका, सिक्सटीन होता है, ठीक। नाइन माइनस सिक्स कितना होता है, थ्री होता है, ये लीजिए। और वन माइनस वन जीरो कुछ नहीं है भाई, सीधी सी बात है, नाइनटीन माइनस सिक्सटीन कितना होता है, थ्री होता है, ठीक। अब यूनिट प्लेस पे यहाँ फोर है तो फोर हम ऐड कर देंगे, फोर प्लस फोर एट होता है। अब बच्चों ध्यान दें स्टूडेंट्स, यहाँ पर नेक्स्ट पेयर को कॉपी कर लेंगे, क्या है एट्टी नाइन, ये लीजिए, ठीक है स्टूडेंट्स। अब ध्यान दो, अब हमको क्या करना है, अब हमको यहाँ पर ऐसा कोई नंबर फिल करना है बच्चों, ठीक, जो नंबर यहाँ पर आ जाए। तो मेरे ख्याल से, मेरे ख्याल से सेवन आना चाहिए, चेक कर लीजिए, क्योंकि सेवन सेवन का क्या होता है, फोर्टी नाइन होता है, यूनिट प्लेस पे नाइन आ जाएगा। थ्री टाइम्स तो जाएगा नहीं अगर आप करोगे, या जा भी सकता है, चेक कर लेते हैं, नाइन टाइम ही जाएगा मेरे ख्याल से, ठीक, नाइन कह रहा हूँ, I am very sorry, seven. So यहाँ पे सेवन आ जाएगा और यहाँ पे सेवन, ठीक है। चलिए चेक करते हैं, एट्टी सेवन को सेवन से मल्टीप्लाई करो, चेक कर लो कितना आ रहा है, eighty seven into seven, seven seven ज़ा फोर्टी नाइन, फोर, ये लीजिए, सेवन एट ज़ा fifty six, fifty six plus six कितना होता है बच्चों आपका, सिक्सटी, काफ़ी ज़्यादा आ गया, ठीक है, लग भी रहा था थोड़ा थोड़ा। तो ये आपका जाएगा कितने टाइम्स, ये जाएगा आपका एक्चुअल में पता है दिमाग में क्या आ गया कि ये perfect square है, भाई ये perfect square नहीं है, <laughs> ठीक है, ये perfect square नहीं है, <laughs> ठीक है। तो आपको फाइव के लिए ट्राई करना चाहिए ना, तो थ्री के लिए भी नहीं करना चाहिए। सेवन टाइम्स ले गए हो, ठीक है, सिक्स हंड्रेड के आसपास आ गया था, फाइव टाइम चेक कर लो। चलो यहाँ पे फाइव, perfect square थोड़ी ना है, perfect square थोड़ी ना है जो रिमाइंडर जीरो आ जाएगा, ठीक है, perfect square नंबर ही नहीं दिए हुए इसने। फाइव इंटू एट्टी फाइव, चलो तो five into eighty five, five five the twenty five, two five eight the forty plus two, ये लीजिए, ये भी बड़ा आ रहा है बच्चों, तो आपका जाएगा फोर टाइम्स ये, ठीक, four twenty five three eighty nine से बड़ा हो गया ना, ठीक। तो आप क्या फिल करोगे यहाँ पर, फोर, ओके। चलिए तो यहाँ पे फोर और यहाँ पर हम फिल करेंगे फोर, इस फोर को उठा के एट्टी फोर से मल्टीप्लाई कर लीजिए, फोर फोर जा सिक्सटीन, वन फोर एट जा thirty two plus one thirty three, ये लीजिए थ्री थ्री सिक्स आ गया जो कि थ्री एट्टी नाइन से छोटा है, ओके स्टूडेंट्स। तो four into eighty four, three three six आ गया, okay. Now nine minus six होता है थ्री, और यहाँ पर ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, एट माइनस थ्री होता है आपके पास फाइव, और थ्री माइनस थ्री कुछ नहीं बचेगा फिफ्टी थ्री। अब सुनो ध्यान से, अब सवाल ये है कि जैसा हमने पार्ट वन में किया था सर, हम क्या वैसा करेंगे? मतलब सर यहाँ पर हम यूनिट प्लेस पे फोर ऐड कर ले, हम मना नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे यूनिट प्लेस पे फोर है, फोर ऐड कर लो सर, नीचे एट्टी एट आ जाएगा सर, ठीक है। फिर क्या हम यहाँ पे जीरो फिल करेंगे और यहाँ जीरो फिल करके जीरो इंटू एट एट्टी करके यहाँ जीरो लेके आएंगे? तो ये ट्राई करने के लिए आपको, मतलब ये आप, आपको हमेशा ट्राई करना चाहिए, नहीं तो आपका कोई सवाल गलत भी हो सकता है। तो ऐसा हम नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे सर?
हम यहीं पे छोड़ देंगे सवाल को, ठीक है। क्यों सर? क्योंकि सर ध्यान से चेक करिए बच्चों, आपको एक बात तो कम से कम चेक कर लेनी चाहिए, क्या कि दिए गए नंबर में जितने बार होते हैं, कितने बार हैं चेक कर लो, वन बार और टू बार, टू बार है, तो इसका जो अप्रॉक्स square root होगा, perfect square तो है नहीं है, इसका जो अप्रॉक्स square root होगा उसमें कितने डिजिट आएंगे, टू। तो ये देखो 44 में कितने डिजिट है, टू, यानी कि उतने ही ऊपर डिजिट आने चाहिए जितने इसमें बार होते हैं। तो टू बार है, वन बार, टू बार, इसलिए two digit, one digit, two digit, इसलिए यहाँ पे आपको स्टॉप कर देना है। ओके, तो अब रिमाइंडर में क्या बच रहा है, 53। ठीक है स्टूडेंट्स, फिर हम क्या सोचेंगे, हम सोचेंगे कि दिए गए नंबर में 1989 में अगर ये नंबर ना होता, 53 तो रिमाइंडर बच रहा है, तो उसको हटा दो, यहां से माइनस कर दो। दिए गए नंबर में 53 अगर माइनस करेंगे तो जो आंसर आएगा ना, वो आंसर क्या होगा आपका, perfect square नंबर होगा। ओके स्टूडेंट्स, सो आइए इसको फटाफट बच्चों का ही माइनस कर लेते हैं। सो 1989 माइनस 53, 9 माइनस 3 होता है 6 और 8 माइनस 5 होता है 3, और यहाँ बचेगा बच्चों 9 और यहाँ बचेगा 1। क्या मैं सही हूँ? 9 minus 3 6, 8 minus 5 is 3, 9, yes 1936 आ गया। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से आपके पास यहाँ जो नंबर आता है वो क्या आता है आपके पास 1936 आता है। अब सुनो ध्यान से, यही लीस्ट नंबर है आपका जिसको कि हमको सब्ट्रैक्ट करना था किसमें से, 1989 में से, तो जो आंसर आएगा ना ये वाला, ये क्या बन गया आपका perfect square. और सुनो, perfect square अगर ये बन गया तो इसका square root क्या होगा, तो जवाब है यहाँ पे जो नंबर आता है क्वोशेंट में वही उसका perfect square होता है। तो इसका मतलब square root ऑफ 1936 बच्चों कितना होता है, 44 होता है। ये लीजिए, यहाँ पे 44 दिखाई पड़ रहा था ना आपको ऊपर, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको हैंडल करते हैं। चलिए यहाँ पे फटाफट आंसर कर देते हैं इसका। तो बच्चों यहाँ पे देखिए, जो लीस्ट नंबर, एल एन का मतलब लीस्ट नंबर जो सब्ट्रैक्ट करना है वो नंबर क्या है आपका 53 है। उसके बाद बच्चों यहाँ से देखो जो perfect square नंबर बन जाएगा, परफेक्ट पी एस एन लिख दे रहा हूँ perfect square नंबर को, वो perfect square नंबर क्या बन जाएगा आपका 1936। और उसके बाद उसका square root यदि आप निकालोगे 1936 का, तो उसका जो square root है वो कितना आ जाता है आपका 44 आ जाता है। ये लीजिए, ठीक है स्टूडेंट्स, I think आपको मेरी बात समझ में आई होगी, ठीक है। तो इसको आप वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए स्टूडेंट्स, कर लिया। चलो अब देखो, अब हम करेंगे नेक्स्ट पार्ट। ओके, तो now students 3250 है, ठीक। सो यहाँ पे देखिए लिखिए 3250, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखिए राइट से लेफ्ट की तरफ, राइट से लेफ्ट की तरफ टू टू डिजिट के पेयर, तो टू डिजिट का पेयर और ये टू डिजिट का पेयर, ठीक। अब यहाँ पे लाइन ड्रॉ करेंगे, एक यहाँ पे लाइन ड्रॉ करेंगे, एक यहाँ पे लाइन ड्रॉ करेंगे। अब सुनिए, सिक्स सिक्स तो थर्टी सिक्स बहुत बड़ा हो जाएगा, ठीक। तो फाइव फाइव ज़ा कितना होता है? ट्वेंटी फाइव, ठीक है। नाउ अब यहाँ पे देखो बच्चों, ट्वेल्व माइनस फाइव क्या होता है? सेवन होता है, और यहाँ टू बचेगा, टू माइनस टू कुछ नहीं बचेगा, तो लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ जीरो बचेगा ना, वो लिखने की जरूरत है नहीं। और सीधी सी बात है, आप साफ साफ देख लो, thirty two minus twenty five seven होता है। अब यहाँ पर यूनिट प्लेस पे फाइव है, फाइव लिखेंगे। यूनिट प्लेस पे कितना है भाई? फाइव एक ऐसा नंबर है जिसके यूनिट प्लेस पे फाइव है, तो फाइव है अगर यहाँ, तो यूनिट प्लेस के डिजिट को यहाँ ऐड कर देते हैं। फाइव प्लस फाइव कितना हो गया आपका? टेन हो गया। अब नेक्स्ट पेयर आप कॉपी करोगे, नेक्स्ट पेयर क्या है? फिफ्टी, ठीक है, कॉपी कर लिया। अब सुनो, अब बच्चों हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर ऐसा कोई नंबर फिल करेंगे कि यहाँ पर भी वही नंबर फिल करें और इस डिजिट को इस नंबर से मल्टीप्लाई करने पर 750 आ जाए तो या तो उससे छोटा आ जाए। तो मेरे ख्याल से स्टूडेंट्स ये जाएगा, शायद शायद जाएगा ये सेवन टाइम्स, चेक कर लेते हैं। तो सेवन और यहाँ पर देखिए सेवन, ठीक, शायद, यस, चेक करते हैं 107 और नहीं तो सिक्स टाइम्स तो जाएगा ही जाएगा, है ना। देखिए सेवन सेवन का होता है फोर्टी नाइन, यहाँ आएगा देखिए four, seven into zero zero, zero plus four is four और सेवन वन जा सेवन, ये लीजिए सेवन फोर्टी नाइन आ गया बच्चों, ठीक। तो seven into one hundred seven कितना आ गया? सेवन फोर्टी नाइन, जो कि सेवन हंड्रेड फिफ्टी से क्या है? लेस है। अब सुनो बच्चों, साफ साफ दिखाई पड़ा है seven fifty minus seven forty nine one बचेगा। फिर भी आप यहाँ से कैरी वेरी लेके ten minus nine one four minus four कुछ नहीं बचेगा यहाँ, तो कुछ नहीं बचेगा। तो रिमाइंडर कितना आ रहा है आपके पास? वन आ रहा है। ओके, नाउ अब ध्यान देना है बच्चों आपको, क्या फिर से हमें आगे बढ़ाकर जीरो लगा के वैसा करना है जैसा हमने पार्ट वन में किया था? तो जवाब है कि नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि ध्यान से चेक करो बच्चों, यहाँ पर ये जो नंबर दिया था इसमें कितने बार्स हैं? टू बार्स हैं, ठीक है, चेक कर लीजिए। ये रहा देखिए वन बार और ये टू बार, तो इसका जो square root आएगा अप्रॉक्स में, अप्रॉक्स में, ठीक, मतलब ये जिस भी perfect square नंबर के आसपास है उसके square root में कितने डिजिट होंगे? टू। अगर आपको नहीं समझ आ रहा ज्यादा टेंशन मत लो, सुनो ध्यान से, जितने बार हैं वन टू, तो ऊपर टू क्वेश्चन में उतने ही डिजिट आने चाहिए, बस खत्म, ठीक। तो वन बार टू बार, तो यहाँ पर वन टू टू डिजिट है, ठीक, यानी कि हम बिल्कुल सही जा रहे हैं, यहीं पे हमें स्टॉप कर देना चाहिए, ठीक। तो रिमाइंडर कितना आ रहा है आपका? वन आ रहा है, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। तो बच्चों कहने का ये मतलब है कि जो नंबर दिया हुआ था उसने हमको क्या थ्री टू फाइव जीरो, अगर इसमें ये वन ना होता है ना, वन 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 रिमाइंडर बच रहा है ना, इसका मतलब इसमें अगर ये वन ना होता, यही तो परेशान कर रहा है, तो अगर इसमें ये वन ना होता यानी कि इसमें से वन माइनस कर दो, अब three two five zero minus one करो कितना आ जाएगा? थ्री टू फोर नाइन आ जाएगा शायद, यस बिल्कुल भाई, थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी में से आप two, three thousand two hundred fifty में से आप वन माइनस करोगे three thousand two hundred forty nine आएगा, ठीक है ना। तो माइनस तो आप कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब सुनो, यानी कि यही वो लीस्ट नंबर है जिसको हमको क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। और सुनो, सब्ट्रैक्ट करने के बाद ये जो आ रहा है आपका थ्री टू फोर नाइन, ठीक, ये क्या आपका perfect square नंबर है, मैं शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ पी एस एन। और सुनो, ये अगर आपका perfect square नंबर है तो इसका square root एक नेचुरल नंबर आना चाहिए, यानी कि थ्री टू फोर नाइन का square root एक नेचुरल नंबर या होल नंबर आना चाहिए। तो इसका square root क्या होता है, तो मैंने आपको बताया यहाँ जो क्वोशेंट आपको दिखाई पड़ता है यही इसका square root होता है, यानी कि फिफ्टी सेवन ही क्या होगा इसका square root हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो 57 हो गया, ये लीजिए। ठीक है स्टूडेंट्स, सो पार्ट थ्री में ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, जो लीस्ट नंबर है आपका वो क्या हो गया, लीस्ट नंबर हो गया आपका जिसको सब्ट्रैक्ट करना था ना, least number which will be subtracted is equals to one, and जो perfect square नंबर आपका बन रहा है स्टूडेंट्स वो आपका बन रहा है क्या, 3249। ठीक, सो 3249। और सुनो, इसका अगर आप square root निकालोगे 3249 का, तो इसका square root कितना हो जाता है आपका 57। ये लीजिए। ठीक है, वीडियो पॉज करके बच्चों नोट करते रहिए, बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ। वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए, कर लिया, चलो नाउ चलिए अब हम आते हैं पार्ट फोर्थ पे। Okay okay students, so part four देखिए, देखिए क्या है, 825 है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो 825 है। अब ये perfect square नंबर तो है नहीं, ठीक है ना, चलो देखते हैं। सो 825 को अब हम क्या करेंगे, लॉन्ग डिवीजन मेथड से square root निकालने की कोशिश करेंगे। तो राइट से लेफ्ट की तरफ, राइट से लेफ्ट की तरफ, राइट से लेफ्ट, टू डिजिट का पेयर, और एट अकेला बच गया तो छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं, एट के ऊपर बार लगा दो। सुनो कितने बार आ रहे हैं, टू, यानी कि इसके square root में, मतलब इसका जो भी अप्रॉक्स में square root होगा इसका, ठीक है, उसके square root में कितने डिजिट आने चाहिए, टू। ठीक है, सो ये अंदाजा आपको होना चाहिए। नाउ अब ध्यान दो बच्चों, एट है तो थ्री थ्री जा तो नाइन आएगा भाई, एट के ऊपर बार लगाना तो आपको किसी नंबर का टेबल खुद के साथ ऐसा पढ़ना है कि या तो एट आ जाए या तो एट से छोटा। ठीक है, तो थ्री थ्री जा तो चलेगा नहीं यहाँ पर, तो टू टू जा चलेगा। टू टू जा कितना आ रहा है, फोर आ रहा है। ठीक, एट माइनस फोर कितना होता है, फोर होता है। ओके, अब सुनो, अब यहाँ देखिए यूनिट प्लेस पे क्या है, टू है, तो हम यहाँ टू ऐड कर देंगे। टू प्लस टू कितना होता है, फोर होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब सुनो, यहाँ से नेक्स्ट पेयर हम कॉपी कर देंगे, ये लीजिए कॉपी कर दिया हमने, ठीक, फोर ट्वेंटी फाइव। अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, हमको यहां पर कोई ऐसा नंबर फिल करना है जो यहां पर भी फिल करना है कि इस डिजिट को उठा के, यहाँ पे जो डिजिट आएगी इसको उठा के इस पूरे नंबर से मल्टीप्लाई करें तो 425 आ जाए या तो उससे छोटा आ जाए। तो ट्राई करते हैं, देखते हैं क्या होता है। मेरे ख्याल से सेवन या एट टाइम्स हम ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ अगर आप सेवन फिल करोगे और यहाँ अगर आप सेवन फिल करोगे, ठीक है स्टूडेंट्स, सो देख लेते हैं कितना होता है, सेवन और सेवन, ठीक, चलो सेवन सेवन का कितना होता है, फोर्टी नाइन, फोर जाएगा, सेवन फोर ज़ा twenty eight, twenty eight plus four कितना होता है, थर्टी टू होता है। अभी छोटा आ रहा है, और चेक करते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, और चेक करते हैं। तो यहाँ पे देखो हम एट टाइम्स ले जाते हैं, यहाँ पे एट फिल करो, यहाँ पे एट फिल करो, एट को उठा के फोर्टी एट से मल्टीप्लाई करो, सो फोर्टी एट इंटू एट करिए, चलिए एट एट ज़ा होता है आपका सिक्सटी फोर, सिक्स जाएगा, एट फोर ज़ा thirty two, thirty two plus six कितना होता है, थर्टी एट हो जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, अभी और एक बार जाने की उम्मीद है, चेक कर लेते हैं फिर देखते हैं क्या होता है।
चलिए नाइन टाइम्स ले जाते हैं बच्चों, क्योंकि फोर ट्वेंटी फाइव के आसपास वैसे आएगा नहीं, है ना, फिर भी देख लेते हैं एक बार। नाइन और यहाँ पर नाइन, ठीक, forty nine into nine, so forty nine into nine, अब देखिए नाइन नाइन ज़ा होता है एट्टी वन, ठीक, तो एट यहाँ पे जाएगा, नाइन फोर ज़ा thirty six, thirty six plus eight कितना होता है आपका फोर्टी फोर, ये लीजिए, ये तो फोर फोर्टी वन तो बच्चों बड़ा हो गया किससे, फोर ट्वेंटी फाइव से, तो नाइन टाइम्स तो जाएगा नहीं, सेवन टाइम्स नहीं जाएगा क्योंकि थ्री ट्वेंटी नाइन बहुत छोटा हो जाएगा फोर ट्वेंटी फाइव से, तो बेस्ट आपका ये वाला ऑप्शन है, यानी कि फोर्टी एट इंटू एट होना चाहिए। तो कहने का मतलब है कि आपको क्या करना चाहिए, यहाँ एट फिल करना चाहिए, यहाँ एट फिल करना चाहिए, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखो एट इंटू फोर्टी एट कितना आ रहा है, थ्री एट्टी फोर, तो यहाँ से आप करोगे थ्री एट्टी फोर, लाइन ड्रॉ करोगे फाइव माइनस फोर इज वन। अब बच्चों ट्वेल्व माइनस एट इज कितना हो जाता है आपका फोर, और यहाँ थ्री माइनस थ्री कुछ नहीं बचेगा, छोड़ देंगे, ठीक है ना, माइनस तो कर लोगे। अब सुनो, अब रिमाइंडर फोर्टी वन आ रहा है, कैसे पता चल रहा है कि रिमाइंडर फोर्टी वन आ रहा है, स्टॉप करना है, तो ध्यान सुनो, कितने बार थे, वन बार, टू बार, टू बार है, तो ऊपर कितने क्वेश्चन में डिजिट आने चाहिए, टू, टू आ चुके हैं, स्टॉप कर देंगे, सही है, यानी कि ट्वेंटी एट आ चुका है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब सुनो, वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए, पहले नोट कर लीजिए। अब सुनिए स्टूडेंट्स, अब हमको क्या करना है, हमको पूछा गया था कि 825 में से क्या सब्ट्रैक्ट करें, तो जवाब है 825 में अगर ये 41 ना होता तो ये perfect square नंबर बन जाता। कहने का मतलब है 825 में से हमें 41 माइनस करना है, तो वो लीस्ट स्क्वायर नंबर, वो लीस्ट नंबर कौन सा है जिसको हमें सब्ट्रैक्ट करना है, वो लीस्ट नंबर है आपका कितना, 41। और जब सब्ट्रैक्ट करोगे तो जो आंसर आएगा वो perfect square नंबर होगा। देख लीजिए 825 में से स्टूडेंट्स आप 41 को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, फाइव माइनस वन कितना होता है आपका फोर होता है, और यहाँ बचेगा क्या टू, सो ट्वेल्व माइनस फोर कितना होता है एट होता है, यहाँ बचेगा सेवन, ये लो सेवन एट्टी फोर आ गया, ठीक, सो सेवन हंड्रेड एट्टी फोर आ गया, जो कि क्या है एक perfect square number, PSN का मतलब perfect square नंबर, ओके। तो बस यही आपका आंसर है, लिख लीजिए। तो जिस भी लीस्ट नंबर को सब्ट्रैक्ट करना था वो लीस्ट नंबर कौन है बच्चों यहाँ पर, वो लीस्ट नंबर है आपका यस 41। और सुनो, और आपका perfect square नंबर कौन बन रहा है यहाँ पे, perfect square नंबर जो है स्टूडेंट्स वो है आपका क्या 784। और square root अगर निकालोगे 784 का, सो कितना आ जाता है square root 784 का, square root निकालने की जरूरत नहीं होती है, यहां पर जो क्वेश्चन लिखा होता है वही उसका square root होता है, ओके। तो 784 का square root कितना हो जाता है आपका 28, ये लीजिए, ठीक है स्टूडेंट्स। बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ, वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए, कर लिया, चलिए नाउ ये हो गया पार्ट फोर्थ। टोटल इसमें आपके कितने पार्ट्स हैं? Five. Yes, that is the last part. Okay, now number है आपके पास बच्चों फोर थाउजेंड, तो फोर थाउजेंड एक perfect square नंबर तो है नहीं। सुनो ध्यान से, क्यों नहीं है, क्यों नहीं बताओ मैं कैसे पहचान गया, ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है यहाँ पे। ध्यान से चेक करो बच्चों, जो फोर थाउजेंड है, ठीक है, इसके एंड में अगर आप, आपको रूल सारे याद होने चाहिए जो पूरे चैप्टर में पढ़ा है, इसके एंड में वन टू थ्री जीरोज है सर। कितने जीरोज हैं? थ्री जीरोज हैं। कितने? थ्री जीरोज हैं। अब चेक करो बच्चों, हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था perfect square नंबर वही होगा जिसके एंड में अगर जीरो आता है तो इवन नंबर ऑफ जीरोज होने चाहिए। क्या होने चाहिए? इवन नंबर ऑफ जीरोज। कहने का यह मतलब है कि अगर ऐसा कुछ होता, अगर फोर के बाद one two three four zeros होते, अगर कितने जीरोस? फोर जीरोस होते, तो बच्चों फोर क्या है? इवन नंबर है। चेक कर लो, फोर एक इवन नंबर है, ठीक। तो अगर इवन नंबर ऑफ जीरोस हैं तब तो perfect square आने की उम्मीद होती है, लेकिन अगर ऑड नंबर ऑफ जीरोस हैं तो perfect square आने की उम्मीद नहीं होती। यानी कि थ्री जीरोस है इसलिए perfect square तो है नहीं है। अगर ये perfect square नहीं है तो आओ जरा हम चेक करते हैं कि इसमें से कौन सा नंबर सब्ट्रैक्ट करें कि ये perfect square नंबर बन जाए, ठीक। सो फोर थाउजेंड, अब आ जाइए यहाँ पे, देखिए फोर थाउजेंड, फिर लाइन ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे। अब राइट से लेफ्ट की तरफ टू टू डिजिट के पेयर बनाएंगे। यहाँ पे वो जीरो वाला गेम शायद आपको खेलना पड़ेगा, दिखाता हूं मैं आपको। देखो राइट से लेफ्ट की तरफ, राइट से लेफ्ट की तरफ, जो हमने पार्ट वन में किया था, ठीक है ना, तो वो आपको यहाँ शायद करना पड़ेगा क्योंकि जीरो जीरो वाला यहाँ पे कुछ आ रहा भी अभी पता चलेगा, रुक जाओ आपको। कितने बार है? वन बार, टू बार, यानी कि यहाँ क्वोशेंट में कितने डिजिट आने चाहिए? टू डिजिट आएंगे तब आप स्टॉप करोगे, वन डिजिट पे आप स्टॉप नहीं करोगे, ठीक। तो देखो टू बार है, देखो वन बार टू बार, ठीक। अब सुनो फोर्टी, ये बार के नीचे कौन सा नंबर है? फोर्टी, तो सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, ठीक है, सेवन सेवन जा तो फोर्टी नाइन आ जाएगा, फोर्टी से बड़ा हो जाएगा, तो सिक्स सिक्स जा कितना होता है आपका? थर्टी सिक्स। ये लीजिए। अब देखो बच्चों, यहां से फोर्टी माइनस थर्टी सिक्स करोगे तो फोर आ जाएगा, ये सुनो भाई, फोर्टी माइनस थर्टी सिक्स कितना होता है? फोर होता है, ठीक है ना। ऐसे कर लो, यहाँ से वन ले लो, टेन माइनस सिक्स फोर और थ्री माइनस थ्री कुछ नहीं बचेगा। आप सुनो यूनिट प्लेस पे कितना है? सिक्स है, तो सिक्स हम ऐड करेंगे, सिक्स प्लस सिक्स कितना होता है आपका? ट्वेल्व होता है। ये लीजिए। अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, नेक्स्ट पेयर आप कॉपी करोगे, भाई जीरो जीरो का पेयर है, कॉपी कर लो, मना नहीं कर रहा हूं मैं, ठीक है। अब सुनो, अब क्या करना है आपको स्टूडेंट्स, यहां पे देखिए, यहां पर कोई ऐसा नंबर फिल करोगे कि वही नंबर यहां पर फिल करो, तो मेरे ख्याल से तो शायद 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 क्या हम क्या हम फोर टाइम्स तो हम जा नहीं पाएंगे क्योंकि फोर हंड्रेड से ज्यादा आ जाएगा, ठीक। तो थ्री टाइम्स जाओगे आप, थ्री टाइम यहां लोगे और थ्री यहां, मतलब थ्री को उठा के वन ट्वेंटी थ्री से मल्टीप्लाई करो, वन ट्वेंटी थ्री इंटू थ्री जब आप करोगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है, थ्री टू ज़ा सिक्स होता है, थ्री वन ज़ा थ्री होता है, ठीक। तो यहां से आ जाएगा कितना? थ्री हंड्रेड सिक्सटी नाइन, ठीक है स्टूडेंट्स। चलो अब माइनस करो, टेन माइनस नाइन होता है वन और यहाँ नाइन बचेगा, नाइन माइनस सिक्स होता है थ्री और यहाँ से वन जा चुका तो यहाँ थ्री माइनस थ्री कुछ नहीं बचेगा। सीधी सी बात है, फोर हंड्रेड में से थ्री सिक्सटी नाइन माइनस करोगे थर्टी वन ही आपके पास बचेगा। अब यहाँ पे स्टॉप करेंगे कि नहीं, ये सवाल है, कर देंगे। मुझे ना पीछे जीरो जीरो लग रहा था, इसलिए मुझे थोड़ा सा मेरे मन में ऐसा चल रहा था कि क्या पता यहाँ पर हमें कुछ चेक करना पड़े <laughs> पार्ट वन की तरह, वैसा कुछ नहीं हुआ। सीधी सी बात है, देख लो बच्चों, यहाँ एक बार, दो बार, टू बार से, तो इसका जो इस अप्रॉक्स square root होगा उसमें कितने डिजिट आएंगे, टू, तो आ तो चुके हैं सिक्स और थ्री, ठीक। तो हम क्या करेंगे, यहाँ स्टॉप करेंगे, यानी कि बिल्कुल सही हमने किया है। तो स्टूडेंट्स हम यहाँ क्या करेंगे, ध्यान से चेक करिए, हम इसमें से माइनस करेंगे क्या, थर्टी वन, ठीक। तो यही वो लीस्ट, यही वो क्या है, लीस्ट नंबर है जिसको कि फोर थाउजेंड में से सब्ट्रैक्ट किया जाएगा तो जो आंसर आएगा वो perfect square नंबर होगा, ठीक। नाउ अब देखो फोर थाउजेंड में से हम किसको माइनस करेंगे, थर्टी वन को कर दो, कितना आएगा, टेन माइनस वन क्या होता है, नाइन। अब देखो यहाँ पर क्या बचेगा आपके पास, नाइन, नाइन माइनस थ्री क्या होता है, सिक्स, यहाँ नाइन और यहाँ से वन जा चुका तो यहाँ बचेगा आपके पास थ्री, ठीक है। थ्री नाइन सिक्स नाइन, अगर आपको भरोसा नहीं है तो वापस आप थ्री नाइन सिक्स नाइन में थर्टी वन ऐड करके देख लो, आपको फोर थाउजेंड मिल जाएगा। Nine plus one ten one और six plus one seven plus three ten one, nine plus ten four thousand, ये लो, ठीक। सो आंसर कितना आ रहा है सब्ट्रैक्ट करके, थ्री नाइन सिक्स नाइन, यानी कि यही क्या आपका perfect square नंबर है। और इसका ही square root क्या हो जाएगा, थ्री नाइन सिक्स नाइन का square root जब आप निकालोगे तो आपको क्या मिलेगा, ये वाला नंबर मिलेगा, यानी कि सिक्सटी थ्री आपको मिलेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे देखिए लीस्ट नंबर क्या हो गया आपका, जिसको सब्ट्रैक्ट करना है थर्टी वन, ठीक। फिर perfect square नंबर क्या हो गया आपके पास, perfect square नंबर हो गया थ्री नाइन सिक्स नाइन, और इस perfect square नंबर का थ्री नाइन सिक्स नाइन का अगर आप square root निकालोगे तो आपको कितना आ जाएगा, sixty three. Okay students, so video pause करके इसको नोट कर लीजिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नोट कर लीजिए स्टूडेंट्स, फटाफट नोट कर लीजिए।